हैलो स्टुदेंट्स वेल्कम बैक टू परनॉर्मा लार्निंग कैसे आप सब लोग आज हैं मुझे चैप्टल कर स्टार्ट कर रहे हैं जिसके इससे पहले दो वीडियो आ चुकी है इसके बाद इसके कोशन की वीडियो आएगी फिर ये चैप्टल खत्म हो जाएगा ठीक है चले स्टार्ट करते हैं position आध कर लिए से पहले हमने क्या क्या पढ़ा है बता जाइके पहले वीडियों में एसिट बैसे सॉल्ट के बारे में इसकी डेफिनिशन के बारे में पढ़ां फिर वो किस तरीके से मैंैल अक्साइंड सब्सकाइट और नौन अक्साइड्स और division इसमें common salt के बारे में पढ़ेंगे और common salt यानि NaCl sodium chloride से कितने-कितने हम product बनाते हैं फिर हमें इससे क्या-क्या मिलता है ठीक है तो multipurpose के लिए उस करते हैं सबसे पहले होता है sodium hydroxide यानि कि sodium hydroxide को बनाने के लिए भी हम common salt को यूज करते हैं जैसे कि होता ही है sodium hydroxide अगर हमें बनाना है तो हमें क्या पास करना है जो sodium chloride है NaCl उसका जो aqueous solution होता है जिसे की brine solution भी बोलते हैं उसको हमें क्या react कराना है किसके साथ H2O के साथ ठीक है यानि water के साथ उसको reaction देना है when electricity is passed through an aqueous solution of sodium chloride it decomposes to form the sodium hydroxide ठीक है aqueous solution का मतलब ही है कि यह NaCl जो है यह NaCl के अंदर water भी mixed up है ठीक है तो उसे हम brine solution भी बोलते हैं होता ही है कि जब NaCl और H2O की reaction होती है तो sodium hydroxide और chlorine gas और hydrogen gas में वह convert हो जाता है इस process को हम chloro alkali process भी बोलते हैं क्यूंकि इसमें chlorine भी form हो रही है क्यूंकि यहां पर chlorine भी form हो रही है और hydrogen gas भी है कि उसके आगे है कि जो जो इसके बाइप्रोडक्ट है sodium hydroxide chlorine gas और hydrogen उनका यूस कहां कहां है हम किस तरीके से उसे यूस करते हैं क्यूंकि तीनों ही यह useful byproducts है अलग-अलग वह यह use होते हैं हमारे ठीक है तो सबसे पहले जान लेते हैं जो chlorine gas है वह एनोड पर जाती है क्यूंकि एक तरीके से यहां पर हम electricity पास्ट करने को सॉलुशन में बेसिकली है हमारा क्या electrolysis process ही चल रहा ठीक है तो electrolysis process में जो chlorine है वो एनोड पर जाती है chlorine क्यूंकि नेगेटिव है chlorine पर क्यूंकि नेगेटिव होता है और एनोड पर पॉजिटिव चार्ज है ठीक है यह पॉजिटिव एनोड है चार्ज नहीं पॉजिटिव है तो नेगेटिव पॉजिटिव आले के पास जाएगा इसलिए chlorine जो है एनोड के पास मैर्गरीन में मैर्गरीन जो होता है मैर्गरीन जो सब्स्टिटूट होता है बटर का ठीक है तो वह वेजटेबल ऑइल के साथ इसका रियक्ट किया जाता है और जो है hydrogen करने के लिए swimming pools में chlorine gas को या फिर chlorine gas को डालते है ठीक है और disinfectants में CFC और pesticides में उसी तरह के से जो sodium hydroxide जो फॉर्म हुआ है वह कहां का यूज होता है soaps में detergents में paper making में और artificial fibers में फिर degreasing metals में ठीक है तो आपको इस सब यह uses याद करने है है ठीक है तो उसके बाद फिर यह hydrochloric acid दिया हुआ है it means hydrogen ions तो S2 था हमारे पास फिर इसका chlorine के साथ रेक्ट करेंगे तो HCL बनता है और कहां कहां यूज होता है HCL हमारा cleaning steel में ammonium chloride medicines में और फिर cosmetics में ब्लीच के बारे में भी हम नीच ओले paragraph में पढ़ेंगे तो यह आपको समझ में आ गया होगा इसका reaction और किस तरीके से reaction होती है और जो जो बाइप्रोडक्ट्स है वो कहां कहां यूज होते है तो अच्छे साइसे पढ़िएगा समझनी आया तो notes बनाओ खुद के समझ में आ के साथ रेक्ट कराएंगे calcium hydroxide के साथ जो की select lime भी बोलते हैं इसे तो c aoh का hold twice plus cl2 रेक्ट करेगा तो calcium oxy chloride form होगा calcium oxy chloride इसे bleaching powder भी बोलते हैं ठीक है उसका formula c aocl2 calcium oxy chloride और water इसमें form होगा ठीक है तो अच्छे साइस आपको एक्षिन याद रखने है c aoh का hold twice plus cl2 gives c aocl2 plus h2o bleaching powder is used कहां कहां used होता है bleaching cotton linen in the textile industry bleaching में use होता है for bleaching the wood pulp in the paper factories wood pulp को bleaching या लगला colors provide करने के लिए use होता है और washed clothes को bleach करने के लिए as an oxidizing agent भी इसे use के जाता है ठीक है बहुत सारी chemical industries में disinfectant drinking water क्योंकि इसमें chlorine gas होती है it means यह as an disinfectant भी यूज होता है ताकि हमारा water germ से free रह सके ठीक है तो अभी तक दो process पढ़े हैं हमने sodium hydroxide है sodium hydroxide पढ़ा है और bleaching powder आगे पढ़ते हैं बेकिंग soda बेकिंग soda से के बारे में भी study करेंगे यह काफी इंडरस्टिंग टॉपिक रहेगा क्योंकि आपने सभी ने इसे यूज किया अपने घरों में ठीक है तो बेकिंग soda बेसिकली यूज होता है था सोड़ा commonly used in the kitchen for making the tasty crispy pakodas यानि पकोड़ा बनाने के लिए जो crispy बनाने के लिए ठीक है और किस तरीके से फॉर्म होता है हम फिर से sodium chloride लेंगे water प्लस CO2 प्लस NH3 यहां पर हमने यहां पर अमोनिया भी लिए ठीक है तो दो प्रोड़क्ट फॉर सी एल अमोनियम क्लोराइड और sodium hydrogen carbonate तो इसी तरीके से इसकी फॉर्मिशन होती है बेकिंग सोडा की ठीक है बेकिंग सोडा क्या होता है क्योंकि इसका basic nature होता है तो यहां भी लिखाएगे acid को भी neutralize करता है इसका इसका पूरा basic nature है अब इसे हीट करने पर क्या मिलता हम है अगर हम sodium hydrogen carbonate को जो यहां पर हमें बाइप्रोडक्ट मिला था उसे हीट करते हम तो हमें sodium carbonate मिल जाता है यहने की Na2CO3 प्लस water प्लस CO2 ठीक है अब इसके uses देखते है कि सबसे पहले पॉइंट यह है कि बेकिंग पाउडर बनाने के लिए बेकिंग पाउडर को हीट करेंगे तो हीट करने पर क्या मिलेगा हम हमें NaHCO3 प्लस H positive यहनी जो hydrogen ions है उन्हें react करेगा यहनी from any acid यह acid से आया है फर एक्जमपल यहाँ HCl भी ले सकते थे ठीक है तो HCl में उन्हें क्या किया है सिर्फ hydrogen ions को ही लिया है तो CO2 प्लस H2O प्लस sodium salt of acid यहनी acid तो form होगा लेकिन उसमे sodium salt भी होगा carbon dioxide produced during the reaction causes bread और cake to rise making them soft and spongy जो यहाँ पर रियक्षाइड जो फॉर्म होगा इस ही कि वह जाती है ठीक है यहाँ पर ब्रैड की बात करें हैं यह केक की बात करें जो soft हो जाता है यह कारण है यह जो CO2 फॉर्म होती है इसमें से वही उसी carbon dioxide ब्रैड या केक को soft बनाती है और sponge जैसे बना देती है और baking soda यानि जो sodium hydrogen carbonate है वो antacids की रूप में यूज होता है antacids मतलब जो against the acids यानि कि जो भी base होते है जो हमारे NaCO3 है वो acid के साथ react करता है और neutralization reaction बनाते है ठीक है उसके बाद being alkaline it neutralized excess acid and stomach and provide relief यह हमने पहले ही पढ़ चुके है यूज जिंदा soda acid fire extinguisers इन समय भी यूज होता है soda acid fire extinguisers में उसके बाद है washing soda washing soda के बारे में पढ़ेंगे अभी हमने उसे जो by product मिलता है Na2CO3.10H2O ठीक है 10H2O का में आगे बताँगो जो water of crystallization है इसके बारे में आगे पढ़ेंगे इसी वीडियो में you have seen about the sodium carbonate can be obtained by heating the baking soda recrystallization of carbonate gives washing soda basically कहना यह चाहर है जो Na2CO3 जो obtained होता हम है baking soda से यहां पर washing soda है ठीक है हम जो अभी study कर रहे हैं अभी washing soda अब Na2CO3 को हम react करते हैं अगर water के 10 atoms के साथ तो एक water of crystallization बना देता है जो कि Na2CO3.10H2O हो है ठीक है अब .10H2O क्या signify करता है और question है पूछा इसमें does it make the Na2CO3 wet उसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे अभी फ़ले इसके uses देखते हैं washing soda के क्या क्या uses है washing soda कहां का use होता है इस use in the glass, soap and the paper industries में फिर यह बोरेक्स manufacture करने के लिए बोरेक्स के होता है sodium का ही compound है cleaning agent में भी use करते हैं जाए as a domestic purpose के लिए और permanent hardness को remove करने के लिए भी washing soda का use किया जाता है आगे देखते हैं अब नेक्स टॉपिक है इसमें अक्टिविटी दे रखी है are the crystals, crystals जो purest form में होते हैं किसी भी चीज के हो सकते हैं water का भी हो सकता है, salt के भी crystal हो सकते हैं या कोई और compound के भी हो सकते हैं बोला इसमें यह है कि क्या वो crystals सच में dry होते हैं या क्या और में कुछ भी water नहीं होता यही इसमें अक्टिविटी के करी गई है इसमें लियाए copper sulphate को इस test tube के अंदर लिया गया और heat करने स्टार्ट कर दिया heat करने पर क्या हुआ कि इसके अंदर जो भी water था वो पूरा निकल गया और यह white हो गया ठीक है पूरा इस activity का जो result है मैंने भी बताया आपको और यह लिखा भी है copper sulphate crystals which seems to be dry contain water of crystallization when we heat the crystals the water is removed यह हमने उसको COSO4 को heat किया था तो पूरा water remove हो गया था अब remove होने से हुआ यह था कि salt जो था वह white हो चुका है अब वापिस से अगर हमने water डाला उसके अंदर salt के तो फिर से blue color आने लगा तो basically कहना यह चाहते है कि जो हमारे crystals थे CSO4 के तो उसमें कुछ नो कुछ water present था तो वही चीज होती है water of crystallization it means it is the fixed number of water molecules present in one formula unit of salt five water molecules are present in one unit of copper sulphate जो कि यहा लिका है formula unit of copper sulphate sulphate इसलिए CSO4 dot half 5H2 half नहीं सिर्फ 5H2O इसका formula होता है it means इसमें 5 water molecules होते है चीक है इसी तरीके से अब हम इस cancer दे सकते हैं जो इससे पहले हम पढ़ रहे थे जो Na2CO3 था washing soda dot 10H2 तो आपको समझ में आगए होगा कि इसके अंदर Na2CO3 के अंदर अब इसके बाद हम plaster of Paris पढ़ेंगे उसके बार में study करें कहां कहां योज होता है किस तरीके से form होता है one other salt which possesses water of clusterization is gypsum ठीक है gypsum का जो formula होता है CSO4 dot 2H2O अब यह जो CSO4 dot 2H2O है जो gypsum है इसी को heat किया जाता है 373 Kelvin पे होता ही है कि यह water molecule को loose कर देता है और एक product बनाता है calcium sulphate hemihydrate यहाद करना है आपको CSO4 dot 2H2O है यही formula कहलाता है plaster of Paris यानि POP ठीक है तो समझमा आया कि gypsum को heat किया गया 373 Kelvin पे और जो compound बना वो calcium sulphate hemihydrate बना जिसका formula CSO4 dot 1H2 है और इसको हम plaster of Paris बोलते है अब डॉक्टर का कहां कहां यूज करते हैं इसे the substance the doctor used for plastering जो हमारी एडिया टूट जाती है उसी चीज को उसे जोड़ने के लिए जिस plaster के यूज करते है वह हमारा plaster of Paris होता है और एक तरह के से white powder होता है और water के साथ mix करने पे फिर से जिप्सम फर्म कर देता है जो आपके धरों में छत पे जो लगी होते design बना होता है वह plaster of Paris होता है basically जो CSO4.5H2O होता है इसको वापिस से जह हम पानी में mix करते हैं ठीक है रियक्शन दी हो यह पूरी तो वापिस से जिप्सम बना देता है हार्ड सबस्टेंस हो जाता है इसलिए हमारी जो भी P.O.P. लगी होती है वाल्स पर छूटती नहीं आसानी से और वहमें इसा के लिए वहीं पर चिप्की रह जाती है क्योंकि जिप्सम बहुत हार्ड सबस्टेंस बन जाता है कुछी टाइम में ठीक है तो इस चेप्टर में जो इतना ही है और अगर आपको नहीं समझ में आता है तो आप जो NCRT की जित पूरी जो भी हमें टेक्स्ट बुक प्रोवाइडिड है जो चेप्टर 2 है जो आप भी पढ़ रहे थे जो खतम हो गया है उसे एक बार खुद से रीडिंग करिये तो समझ में आ जाएगा ठीक है और इसके बाद जो वीडियो आएगी इसी चेप्टर की वो टेक्स्ट बुक कोशिंस की और इंटेक्स कोशिंस की आएगी विद सॉलिशन विद एक्स्प्लेनेशन ठीक है तो आपको एक आंसर देना इसमें जो छोटा सब पैरग्राफ जो लिखा हुआ है इसमें आखरी में पूछा हुआ है कैल्सियम सल्फेट हैमि हाइड़ेट इस कॉल्ड दा पी ओपी अनि इसे प्लास्टर ऑफ पैरिसी ही क्यों बोला जाता है ठीक है प्लास्टर ऑफ इंडिया या फिर कोई और कंट्री क्यों नहीं बोले जाता है तो आपको इसका आंसर जरूर बताने और इसके यूज भी लिखा एक और एक तो जो हट्ये तूट जाती है फ्रक्चर बूंस में लगाने के लिए होता है और टॉइस बनाने के लिए डेकोरेशन में सर्फेस को स्मूथ करने के लिए भी यूज करते तो आपको जो आंसर देना कमेंड में लिखके कि कैल्सियम सल्फेट को प्लास्टर ऑफ पैरिस की बोले जाता है अम मिलते है नेक्स्ट वीडियो में उमीद करूँगा कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपने इहां तक देख लिया है तो चैनल को सब्स्क्राइब करो वीडियो को लाइक भी कर देना ठीक है और उन बच्चों तक वीडियो पहुचा हो जो इस lockdown period में आराम से बैठे में घर पर कि कोई स्कूल नहीं है लेकिन वहां तक पहुचा आप बच्चों तक पहुचा हो वीडियो को ताकि वह लोग भी पढ़ सकें ठीक है तो अम मिलते है नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए बाइब नाइस दे